हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 123। ये कक्षा तीन के लिए वर्कशीट है, हिंदी की कार्यपत्रिका, और आज दिनांक है तीन दिसंबर 2020। ये वर्कशीट आपकी हिंदी की ही पाठ्य पुस्तक से ली गई है, रिमझिम से, जिसका आज हम पाठ बहादुर बित्तो पढ़ने जा रहे हैं। जो इससे प्रीवियस वर्कशीट थी, उस वर्कशीट में भी हमने हिंदी का पाठ बहादुर बित्तो ही पढ़ा था और इसको अच्छी तरीके से समझा था। अगर आपने इस पाठ को नहीं पढ़ा बहादुर बित्तो को, तो प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि लास्ट में मैं आपको इस पाठ को पढ़वाऊंगी और अच्छी तरीके से आपको ये पाठ समझ आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बजाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। क्या आप जानते हैं, हर साल तीन दिसंबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है, यानी International Day of People with Disabilities, दिसंबर तीन दो हज़ार बीस। यानी आज के दिन क्या है, दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस। ये उन लोगों के लिए होता है जिनकी बॉडी में कुछ कमियां होती हैं। जैसे देखिए, इसका पैर नहीं है तो ये चल नहीं सकती, और ये देखिए इसके कानों में कुछ बंधा हुआ है, इसके कान खराब हैं। और यह दिन दिव्यांगजनों के प्रति लोगों के दृष्टिकोण में बदलाव लाने के साथ ही दिव्यांगजनों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने, उनके आत्मसम्मान व समान अधिकार दिलाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। दिव्यांगजनों का मतलब मैंने आपको अभी समझाया, जिनके बॉडी पार्ट्स में कुछ कमियां होती हैं, तो इन लोगों से सब दूर रहना चाहते हैं, इनकी मदद नहीं करना चाहते और सब इनसे दूर दूर से रहते हैं। तो दिव्यांगजनों के प्रति लोगों के दृष्टिकोण में बदलाव के साथ ही दिव्यांगजनों के उनके अधिकारों के प्रति जागरूक कराने के लिए ये दिवस मनाया जाता है, उन्हें आत्मसम्मान दिलाने के लिए और समान अधिकार दिलाने के लिए। इसका मेन उद्देश्य यही है कि लोग इनसे नफरत ना करें, इनकी मदद करें और इन्हें आत्मसम्मान व अधिकार दिलाने के उद्देश्य के साथ यह दिवस मनाया जाता है। ओके स्टूडेंट, चलिए अब अपनी वर्कशीट की तरफ बढ़ते हैं। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है संज्ञा के भेद, संज्ञा के प्रकार, संज्ञा के टाइप्स। बच्चों, आपने पाठ बहादुर बित्तो अच्छे से पढ़ा होगा। कुछ दिन पहले हमने संज्ञा के बारे में पढ़ा था, याद है ना आप बच्चों आपको? अच्छा चलिए एक बार फिर इसे दोहरा लेते हैं दोहरा लेते हैं। बच्चों, पाठ बहादुर बित्तो तो अच्छे से सबने पढ़ा ही होगा, नहीं पढ़ा तो अंत तक जुड़े रहिए, अंत में मैं आपको इस पाठ को पढ़वाऊंगी। कुछ दिन पहले हमने संज्ञा के बारे में वर्कशीट की थी हिंदी में, याद है ना बच्चों आपको? सबको याद होगा, उम्मीद करती हूँ। चलिए अब एक बार इसे फिर दोहरा लेते हैं। संज्ञा क्या होता है बच्चों? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। किसी प्राणी, वस्तु, जीव, स्थान या भाव के नाम का बोध कराने वाले शब्द, इनको हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। ये संज्ञा शब्द कहलाते हैं। तो आइए पाठ में आए नाम वाले शब्दों अर्थात संज्ञा शब्दों पर ध्यान देते हैं। नाम वाले शब्द, इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए स्टूडेंट्स। नाम वाले शब्दों को हम संज्ञा शब्द कहते हैं, यानी संज्ञा शब्दों का दूसरा नाम है नाम वाले शब्द। क्लियर? तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा। नाम वाले शब्द मतलब संज्ञा शब्द और संज्ञा शब्द मतलब नाम वाले शब्द, दोनों का मतलब एक ही है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम ध्यान देने वाले हैं पाठ में आए संज्ञा शब्दों पर, जैसे किसान, बैलगाय, शेर घोड़ा, दरांती, गुस्सा। गुस्सा क्या है? भाव है, हमारी अंदर की फीलिंग है। घबराहट, ये भी हमारा एक भाव है, फीलिंग। ये सभी संज्ञा के अलग-अलग रूप हैं बच्चों। संज्ञा के इन अलग-अलग रूपों को हम तीन भेदों में जानते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। भेद का मतलब प्रकार। तीन तरह की संज्ञा होती है। पहली होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरी जातिवाचक संज्ञा और तीसरी भाववाचक संज्ञा। अब देखिए हम तीनों को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में। व्यक्तिवाचक संज्ञा जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का ज्ञान हो, जैसे केला, लता मंगेशकर, दिल्ली, क्रिकेट, दीपावली आदि। ऐसे शब्द बच्चों जिससे हमें किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का ज्ञान होता है, उन्हें हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब देखिए उदाहरण के तौर पर केला, लता मंगेशकर। लता मंगेशकर कौन है बच्चों? सबको पता होगा, ये एक विशेष गायिका है। तो ये कौन है? विशेष है ना, तो इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगी। ऐसे ही दिल्ली, दिल्ली एक विशेष स्थान है, तो ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएगा। क्रिकेट विशेष खेल, दीपावली विशेष त्योहार आदि। और व्यक्तिवाचक संज्ञा में नाम भी आते हैं, जैसे नेहा, रोहित आदि। तो क्या हो गया? व्यक्तिवाचक संज्ञा मतलब विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का ज्ञान कराने वाले शब्द। उदाहरण के तौर पे फिर देख लेते हैं। केला ये एक विशेष फल है, लता मंगेशकर गायिका हैं, दिल्ली, क्रिकेट, दीपावली आदि। तो बस ध्यान रखिए, विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का ज्ञान हो, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा जिन शब्दों से किसी प्राणी, स्थान या वस्तु की पूरी जाति की जानकारी मिले, जैसे फल, गायिका, शहर, खेल, त्योहार, जानवर, संपूर्ण पशु जाति के लिए आदि।
तो कुछ ऐसे शब्द जिससे किसी प्राणी, स्थान या वस्तु की पूरी जाति की जानकारी मिले, उन्हें हम कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। अब मान लीजिए एक लड़की का नाम है नेहा। नेहा तो उसका नाम है, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएगा क्योंकि व्यक्ति का नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा या किसी विशेष वस्तु, व्यक्ति या स्थान के नाम में विशेष व्यक्तिवाचक संज्ञा आती है है ना? तो नेहा भी व्यक्तिवाचक संज्ञा में ही आएगा क्योंकि वो नाम है, मैंने आपको बताया ना। लेकिन नेहा नाम है, लेकिन नेहा कौन है बच्चों? Neha is a name, but Neha कौन है? एक लड़की है, है ना? तो लड़की क्या हुई? उसकी जाति हुई, तो वो जातिवाचक संज्ञा में आएगी। लड़की जातिवाचक संज्ञा में आएगी, क्यों है ना? तो इसलिए हम यहाँ लड़की लिख सकते हैं, जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण हो गया। अब आगे देखिए, अगर मैं बोलूं ये आपके सामने एक लड़का खड़ा है रोहित, ये कौन है? लड़का है। लड़का क्या है? इसकी जाति, इसकी पूरी जाति की जानकारी लड़का, तो लड़का क्या होगा? जातिवाचक संज्ञा में आएगा। समझ गए स्टूडेंट्स? इसी तरीके से किसी की पूरी जाति की जानकारी मिले उन्हें हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब देखो फल, फल यानी मान लीजिए मैंगो है। मैंगो क्या है? फल है। फल क्या है? उसकी जाति, तो ये जातिवाचक संज्ञा में आएगा। इसी तरीके से कई उदाहरण होते हैं। शहर, दिल्ली एक पॉपुलर शहर है, सिटी है, तो शहर क्या हुई? इसकी जाति, तो जातिवाचक संज्ञा में। ऐसे ही खेल, त्योहार, जानवर आदि, संपूर्ण पशु जाति के लिए आदि। ठीक है, जानवर किसके लिए लगाया गया है? संपूर्ण पशु जाति के लिए। अब नेक्स्ट है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा क्या होते हैं? जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, दोषों या मन के भावों की जानकारी मिले, जैसे मित्रता, हरियाली, गर्माहट, खुशी, सुंदरता आदि। अब ऐसे शब्दों के बारे में बात हो रही है बच्चों, जिनसे हमें किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, दोषों या मन के भावों की जानकारी मिले। गुण दोष यानी उसकी अच्छाइयाँ, उसकी बुराइयाँ, उसके मन के भाव। जैसे हमारे मन के भाव जब हमें खुशी होती है, फीलिंग, फीलिंग का मतलब ही है भाववाचक संज्ञा। हमारी फीलिंग खुशी, तो खुशी क्या है? भाववाचक संज्ञा। अगर हमें एक अंधेरे रूम में बंद कर दिया जाए तो हमें डर लगेगा, वो हमारी अंदर से फीलिंग आएगी, मन के भाव होंगे, तो वो हो गया भाववाचक संज्ञा।
जैसे मित्रता, ये भाववाचक संज्ञा है, हरियाली, भाववाचक संज्ञा, कर्माहट या खुशी, सुंदरता आदि। आया ना समझ बच्चों? तो उन्हें हम कहते हैं भाववाचक संज्ञा। जिन शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, दोषों या मन के भावों की जानकारी मिले, वो कौन है? भाववाचक संज्ञा। तीन प्रकार के हमने संज्ञा पढ़ ली। व्यक्ति, जाति, भाव है संज्ञा के तीन भेद। समझ लो इनको बच्चों, कभी ना होगा तुमको खेद। देखो प्रश्न एक, नीचे लिखे गए शब्दों को संज्ञा के भेद के आधार पर सही जगह में लिखिए। अब आपको नीचे कुछ जो शब्द दे रखे हैं, ये रहे इतने सारे शब्द, इनको आपको पहचानना है कि इनमें से कौन व्यक्तिवाचक है, कौन जातिवाचक है, कौन भाववाचक है और नीचे लिखना है। पहला है बित्तो। बित्तो क्या है? ये व्यक्तिवाचक है, नाम है ना, तो हम यहाँ लिखेंगे बित्तो। व्यक्तिवाचक के नीचे पक्षी। पक्षी तो कई होते हैं, फ्लैमिंगो सुना है ना, ये भी एक पक्षी है, तो ये एक पक्षी है। पक्षी क्या है? इस बर्ड की जाति, तो हम इसे जातिवाचक संज्ञा में लिखेंगे। समझाया था ना मैंने आपको। नेक्स्ट दिया गया है यहाँ पे सुनीता। सुनीता व्यक्तिवाचक है, ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो सुनीता को हम नहीं लिखेंगे, ये पहले से ही लिखा हुआ है। अब आगे दोस्ती। दोस्ती क्या है? दोस्ती है भाववाचक, तो इसे हम भाववाचक संज्ञा में लिखेंगे। अब सब्जी। सब्जी क्या है स्टूडेंट्स? सब्जी, सब्जी देखिए सब्जी तो कई प्रकार की होती हैं। अब सब्जी जैसे हो गई बैंगन, बैंगन की जाति क्या है? बैंगन क्या है? सब्जी है, तो सब्जी क्या हुई? उसकी जाति हुई, तो जातिवाचक संज्ञा में हम सब्जी लिखेंगे, लिखी हुई है ऑलरेडी। और नेक्स्ट मिठास। मिठास यानी हमारी फीलिंग, तो हम भाववाचक संज्ञा में लिखेंगे। दरांती, ये व्यक्तिवाचक नाम दे रखा है ना दरांती। इमारत, इमारतें का नाम भी अलग-अलग होता है, तो इमारत जातिवाचक में आएगा। ये रहा बचपन। बचपन क्या है? एक फीलिंग है, ये भाववाचक में आएगा। शेर व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक में आएंगे। अब अध्यापक, अब देखिए आपके अध्यापक का नाम कुछ और होगा। मान लीजिए आपके अध्यापक का नाम है नीना मैम। अब जो नीना मैम है आपकी, वो कौन है? अध्यापक हैं। अध्यापक हैं उनकी जाति। तो हम इन्हें कहाँ लिखेंगे अध्यापक को स्टूडेंट्स? हम अध्यापक को लिखेंगे जातिवाचक संज्ञा में। नेक्स्ट क्या दिया गया है? सफलता। सफलता किसमें आएगा बच्चों? भाववाचक संज्ञा में ऑलरेडी लिखा हुआ है ना इधर। इस तरीके से हमें ये सारे क्वेश्चन करने हैं प्रश्न एक के। अब बढ़ते हैं प्रश्न दो की ओर। प्रश्न दो में देखिए क्या दिया गया है। नीचे दिए गए वाक्यांशों को पढ़कर आपके मन में कौन कौन से भाव, डर, खुशी, दुख उत्पन्न होते हैं, लिखिए। अब नीचे जो वाक्य दे रखी हैं उनको पढ़कर आपके मन में कौन कौन सी फीलिंग आती हैं? डर की या खुशी की या दुख की, ये आपको लिखना है। प्रश्न देखिए, अपनी प्रशंसा सुनकर, जब आपकी कोई प्रशंसा करता है बच्चों, आपकी बड़ाई करता है, तो आपको कैसा फील होता है? हैप्पी, खुशी फील होती है ना, तो खुशी लिखेंगे। तभी तो आप उसको thank you बोलते हैं। आपने अच्छा काम किया, उसने आपकी बड़ाई की, प्रशंसा की, आपको खुशी फील हुआ, आपने उसको क्या कहा? Thank you बोलते हैं ना आप, thank you बोलना चाहिए, धन्यवाद। अब देखिए, आपको चोट लगने पर दुखी फील होता है तो दुख, सुनसान अंधेरे जगह पर अगर आपको छोड़ दिया जाए कैसा फील होगा? डरा फील होगा ना, तो डर लिखेंगे। प्रश्न तीन, पाठ में अगर आप बित्तू की जगह होते तो शेर से निपटने के लिए क्या उपाय सोचते? अब बताइए, कितना मज़ेदार प्रश्न है ना। अगर आप बित्तू की जगह होते तो शेर से निपटने के लिए क्या तरकीब सोचते? तो देखिए मैंने क्या लिखा है इधर, अगर मैं बित्तू की जगह होती तो मैं भी वही करती जो उसने किया और समझदारी से शेर को भगा देती। इसी तरीके से आप भी लिख सकते हैं। अगर आप बित्तू की जगह होते तो जो भी करते वही आपको इधर लिखना है। तो स्टूडेंट्स, यही थी आज की हिंदी की कार्यपत्रिका 123। आशा करती हूँ आपको पूरी अच्छी तरीके से समझ आई होगी। अभी रुकिए, अभी हम पाठ समझ लेते हैं। अगर आपको कार्यपत्रिका में कुछ भी समझ नहीं आया ना तो कमेंट ज़रूर करिएगा। अब चलते हैं पाठ को समझने।
और बच्चों चलिए अब हम पढ़ते हैं अपना पाठ नंबर पाँच, बहादुर भित्तो। ये एक पंजाबी लोक कथा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे पढ़ना। एक किसान था, उसकी बीवी का नाम था भित्तो। एक दिन किसान ने भित्तो से कहा, सुबह जब मैं खेत में हल चला रहा था तो एक शेरनी आकर कहा, किसान किसान, अपना बैल मुझे दे दे, वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। आगे देखिए भित्तू भित्तो से क्या पूछती है। भित्तो ने उससे पूछा, तूने क्या जवाब दिया? तो आगे देखते हैं किसान ने क्या जवाब दिया। किसान ने कहा, मैंने कहा, तू यहीं रुक, मैं घर जाकर अपनी गाय ले आता हूँ। अगर तू बैल खा लेगा तो हम लोग भूखे मर जाएँगे। तो जब भित्तो के पूछने पर किसान ने बताया, यह सुनकर भित्तो को बहुत गुस्सा आया। भित्तो उस पर बहुत नाराज़ हुई, उसे बहुत ही गुस्सा आया। उसने किसान को फटकारा, घर की गाय शेर को खिलाते तुझे शर्म नहीं आती? अगर गाय चली गई तो घर में ना दूध ना लस्सी, बच्चे रोटी किस चीज़ के साथ खाएँगे? भित्तो को एक तरकीब सूझी। उसने कहा, तुम फौरन खेत में जाकर शेर से कहो कि मेरी भित्तो तुम्हारे खाने के लिए एक घोड़ा लेकर आ रही है। तो किसान ने मान लिया। अब किसान डरता डरता शेर के पास गया। उसने कहा, शेर राजा, हमारी गाय तो बड़ी मरियल है, उससे तुम्हारा क्या बनेगा? मेरी बीवी अभी तुम्हारे लिए एक मोटा ताजा घोड़ा लेकर आ रही है। अब आगे बढ़ते हैं। भित्तो ने शेर सिर पर एक बड़ा सा पगड़ बांधा और हाथ में दरांती लेकर घोड़े पर सवार हो गई। इस तरीके से ये दरांती है उसकी, ठीक है। तो वो सवार हो गई दरांती लेकर हाथों में और से, सिर पर एक पगड़ी बांधकर। घोड़ा दौड़ाती वह खेत पर पहुँची और जोर से चिल्लाई, अरे किसान, तू तो कहता था कि तूने चार शेरों को फंसा कर रखा था, यहाँ तो सिर्फ एक ही है, बाकी कहाँ गए? फिर वह घोड़े से उतरकर शेर की तरफ बढ़ी और कहने लगी, अच्छा कोई बात नहीं, नाश्ते में एक ही शेर काफी है। तो बित्तो ने अपनी तरकीब जो सोची थी वो लागू कर दी। इतना सुनना था कि शेर डर के मारे कांपने लगा और भाग खड़ा हुआ। यह देखकर बित्तो बोली, देखा, इसे कहते हैं हिम्मत। तुम तो इतने डरपोक हो कि घर की गाय शेर के हवाले कर रहे थे। उधर मारे भूख के शेर की आंतें छटपटा रही थीं। अब शेर तो बहुत भूखा था। जब वो उधर से भाग गया तो शेर छटपटा रहा था भूख के मारे। एक भेड़िए ने पूछा, महाराज क्या मामला है, आप आज बहुत उदास दिखाई दे रहे हैं। तो फिर शेर ने कहा, कुछ न पूछो, आज मुश्किल से जान बची है। आज एक ऐसी राक्षसी से पाला पड़ गया जो रोज सुबह चार शेरों का नाश्ता करती है। अब शेर को लगा कि भित्तो राक्षसी है। यह सुनकर भेड़िया बहुत हंसा। वह सुबह झाड़ी में छिपकर सारा तमाशा देख रहा था। उसने कहा, भोले, भोले बादशाह, वह तो भित्तो थी जिसे आपने राक्षसनी समझ लिया।
आप इस बार फिर कोशिश करके देखिए, अगर बैल आपके हाथ ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। अब देखिए आगे क्या हुआ। बहुत कहने सुनने पर शेर किसान के खेत में जाने के लिए तैयार हो गया, लेकिन उसने भेड़िए से कहा, तुम अपनी पूंछ मेरी पूंछ से बांध लो, जिससे वो दोनों एक साथ रहेंगे। दोनों जने पूंछ बांधकर चल पड़े। उन्हें देखते ही किसान के होश हवास गुम हो गए, क्योंकि उसको लगा पिछली बार तो सिर्फ शेर था, इस बार तो ये भेड़िया भी अपने साथ लाया है, फिर से कैसे आ गए। वह डर के से थर थर कांपने लगा, लेकिन भित्तो बिल्कुल नहीं घबराई। भेड़िए के पास जाकर उसने कहा, क्यों रे भेड़िए, तू तो अभी वादा करके गया था कि तू अपनी पूंछ से चार शेर बांध कर लाएगा, लेकिन तू तो सिर्फ एक ही शेर लाया है, वह भी मरियल सा। भला इसे खाकर मेरी भूख मिट कैसे सकती है? खैर, इस वक्त यही सही। इतना कहकर भित्तो आगे बढ़ी। तो आपने देखा ना भित्तो ने क्या चाल अपनाई, शेर के होश हवास उड़ गए। उसने समझा कि भेड़िए ने उसके साथ धोखा किया है। वह फौरन वहां से भागा। भेड़िया बहुत चीखा चिल्लाया, लेकिन शेर ने एक न सुनी। तेजी से भागता चला गया। किसान और भित्तो आराम से रहने लगे। उन्हें मालूम था कि अब शेर उनके खेत की तरफ फिर कभी नहीं आएगा। तो बच्चों, ये थी बहादुर भित्तो की कहानी। आपने देखा कि बहादुर भित्तो ने कैसे भेड़िए और शेर को अपने खेत से भाग भगाया और इस तरीके से वो दोनों वापस कभी नहीं आए। तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.